लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को लेकर कहा है कि हादसों को रोकने के लिए सामाजिक जागरूकता जरूरी है। खासकर युवाओं को सड़क हादसों को लेकर ज्यादा जागरूक रहने की जरूरत है। संसद में अपनी बात रखते हुए श्री बिरला ने कहा कि सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए सामूहिक और गंभीर प्रयास करने पर जोर दिया।
हमको गंभीर प्रयास करना चाहिए कि हम सड़क दुर्घटनाओं को रोकने में कामयाब हो सकें और इसके लिए जब तक हम समाज में जागृति नहीं करेंगे, विशेष रूप से नौजवानों को इस गंभीर दुर्घटनाओं के बारे में नहीं बताएँगे, जब तक हम दुर्घटनाओं को कमी नहीं कर पाएँगे। इसलिए समाज को जागृत करना, दिशा देना, ये भी हम सब जनप्रतिनिधियों का दायित्व है।
वहीं सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने प्रश्नकाल के दौरान लोकसभा को बताया कि दुर्घटना पीड़ितों के लिए कैशलेस उपचार योजना जल्द ही पूरे देश में शुरू की जाएगी। नितिन गडकरी ने कहा कि छह राज्यों में प्रचलित यह योजना जल्द ही उत्तर प्रदेश में और बाद में देश के अन्य भागों में भी लागू की जाएगी। इस योजना के तहत सड़क दुर्घटना पीड़ितों को अस्पतालों में डेढ़ लाख रुपए तक का कैशलेस इलाज मुहैया कराया जाएगा। राजमार्गों पर दुर्घटनाओं की बढ़ती संख्या पर चिंता व्यक्त करते हुए श्री गडकरी ने सदस्यों से अनुरोध किया कि वे प्रत्येक जिले में दुर्घटना रोकथाम समितियाँ गठित करें ताकि ऐसी सड़क दुर्घटनाओं के कारणों की जाँच की जा सके।